खानपान की एक छोटी सी आदत कम करती है हार्ट अटेक का खत्रा तो आप भी जान लीजिए क्या है वे हार्ट फेलियर तब होता है जब हार्ट सरीर की मांग के अनुसार प्रावी डंग से खून को पंप नहीं कर पाता है इसकी वज़े से सरीर को आवशक, पोशक, तत्वो और ऑक्सीजन नहीं मिल पाता है इससे हार्ट अटेक हो जाता है और हार्ट फेलियर एक क्रोनिक बीमारी है इसके कुछ खास लच्छन होते हैं तो अब जान लीजिए कि डायट में नमक की ज्यादा मातरा का दिल की बीमारी खाने में नमक का प्रिόग करते हैं, उनको हाट फेलियर हो जाता है तो अब जान लीजिए कि हाट फेलियर के आपको क्या-क्यालचन दिखेंगे आपकी बॉड़ी में, तो हाट फेलियर तो होता है जब हिर्दे सरीर की मांग के अनुसर प्रभाबी डंग से खोन पंप नही कर पाता है जो कि मैंने आपको भी बताया था तो देखिए सांस की तकलीफ हो जाती है आपको लगातर खांसिया गबरहाट रहती है तलल पदार की वज़े से आपको सूजन रहती है बोडी में बहुत ज़्यादा थकान महसूस होती है दिल की धड़कन तेज हो जाती है और अक लेना चाहिए क्योंकि सोटियम फ्लूड को बढ़ा सकता है और इसकी वज़े से आपका हार्ट फेल हो सकता है तो उम्मीद करता हूँ ये हेल्थ से रिलेटेड और आपके दिल से रिलेटेड आपको जानकारी काफी अच्छी लगी होगी